नमस्कार दोस्तों, Sharmaji Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम मावा बाटी बनाएंगे, व्रत के लिए बनाई है हमने ये मावा बाटी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी है। बहुत अच्छी बनी है हमारी मावा बाटी, अंदर स्टफिंग भी डाली है हमने और ख़ास व्रत के लिए बनाई है हमने ये। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर कर बताना बिल्कुल भी ना भूलिए कि कैसी बनी है हमारी मावा बाटी। 250 ग्राम खोया ले लिया है हमने, ये डेयरी पर का खोया है, दूध वाला खोया है ये। और अब हम इसे थोड़ा छुरी से क्रश कर लेंगे। नॉर्मल टेम्परेचर है अभी इसका। तीन टीस्पून हमने आटा लिया है, यह आटा राजगिरे का आटा है। तीन टीस्पून डालेंगे हम फुल भर के, हम व्रत के लिए बना रहे हैं ये मावा बाटी। थोड़ा सा खोया हमने निकाल दिया है। ये ड्राई फ्रूट लिए हैं हमने, जो कि बिल्कुल बारीक क्रश किए हुए हैं। इसके अंदर थोड़ा सा खोया डाला है और आधा टीस्पून आटा डाला है हमने राजगिरे का, और थोड़ा सा फूड कलर डाला है। ड्राई फ्रूट बिल्कुल बारीक चॉप किए हुए होने चाहिए, बिल्कुल मोटे ड्राई फ्रूट नहीं डालेंगे हम इसके अंदर। मोटे ड्राई फ्रूट डालने से हमारी मावा बाटी फूटने का डर होता है। अब हम इसे आटे को अच्छे से हथेली से मैश करेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट डो बना लेंगे हम। इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट डो बनाना है हमें, बिल्कुल महीन और बिल्कुल सॉफ्ट। दूध नहीं डाला है हमने इसके अंदर, क्योंकि राजगिरे का आटा अपने आप में बहुत हल्का होता है। इसके लिए हमने तीन टीस्पून आटा डाला है इसके अंदर। आप चाहे तो सिंगाड़े का आटा भी डाल सकते हैं, पर सिंगाड़े का आटे के लिए हमें दो ही टीस्पून डालना होगा। आटा बिल्कुल सॉफ्ट बनकर तैयार हो गया है हमारा। 250 ग्राम खोया लिया था हमने। अब हम इसकी मावा बाटी बनाएंगे। हथेली से बहुत अच्छे से मैश किया है हमने। हम जितना अच्छा आटा मैश करेंगे हमारे मावा बाटी उतनी अच्छी बन जाएगी। अब हम इस तरह से थोड़ी छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। लगभग 16-17 लोइयाँ बनी है हमारी। और अब हम उतनी इसकी जो हमने स्टफिंग बना के रखी है उसकी भी हम उतनी गोलियाँ बना लेंगे इस तरह से। थोड़े तलने में थोड़ी मुश्किल होती है इन मावा बाटी को, क्योंकि इसके अंदर राजगिरे का आटा होता है तो पकड़ काफ़ी कम होती है राजगिरे के आटे के अंदर। इस तरह से हम छोटी-छोटी पूड़ी बनाकर अंदर स्टफिंग भरेंगे और आजू-बाजू से हम बिल्कुल भी क्रैक नहीं रहने देंगे। पहले हम अच्छा प्रेशर देकर लोई बनाएंगे इस तरह से, और बिल्कुल ऊपर से पैक कर देंगे हम। थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इस तरह से हम मावा बाटी सभी बना लेंगे। आप चाहे तो राउंड भी बना सकते हैं, पर मावा बाटी इसी तरह की होती है।
अच्छे से पैक करेंगे हम और सभी मावा बाटी बना लेंगे। 250 ग्राम खोया लिया था हमने, इसके अंदर 15 से 17-18 मावा बाटी बन जाती है। और इसके लिए हम शक्कर भी 300 ग्राम लेंगे। किनारों को बिल्कुल अच्छा चिकना करेंगे हम, बिल्कुल क्रैक नहीं होना चाहिए। 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम शक्कर लिए हमने और 300 से साढ़े तीन सौ एम एल हम इसके अंदर पानी डालेंगे। शक्कर को गैस के ऊपर रखेंगे हम चाशनी बनाने। घी गर्म हो चुका है हमारा, बहुत ज़्यादा हमें घी की गर्म की आवश्यकता नहीं है। गैस का फ्लेम थोड़ा धीमा रखेंगे और सिर्फ पाँच छः मावा बाटी हम इसके अंदर फ्राई पैन के अंदर डालेंगे। थोड़ा स्पेस भी रहने देंगे हम मावा बाटी को चलाने के लिए और थोड़ा हम जल्दी बिल्कुल नहीं पलटेंगे इसे। जब तक ये नीचे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती तब तक हम इसे बिल्कुल भी नहीं हिलाएंगे। इसका फूटने का बहुत ज़्यादा डर होता है क्योंकि हमने इसके अंदर राजगिरे का आटा डाला है। अगर सिंगाड़े का आटा अगर आप डालते हैं, अगर आपको पसंद है तो उससे थोड़ा मावा बाटी सख्त बन जाएगी और ऊपर की लेयर इसकी उतनी चिकनी भी नहीं बनती है जितनी हम रेगुलर मावा बाटी बनाते हैं उसकी बनती है। पर हम थोड़ा ध्यान से बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं फूटेगी ये। अगर आपको लगे कि आपकी मावा बाटी फूट रही है तो बिल्कुल उसे मत ना हिलाए और उसी जगह पर गोल्डन ब्राउन होने दे ताकि वो अपने आप में थोड़ी पकड़ आ जाए उसके अंदर। गोल्डन ब्राउन होने पर निकाल लिया है हमने सभी मावा बाटी को और ऊपर की लेयर इसकी बहुत क्रिस्पी नज़र आ रही है। चाशनी भी हम ज़्यादा सख्त नहीं बनाएंगे, हमें सिर्फ थोड़ी हल्की चिकनी चाशनी बनाना है। शक्कर भी थोड़ी ज़्यादा लगती है मावा बाटी के लिए क्योंकि सभी शक्कर पूरी मावा बाटी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं होती, चाशनी बच जाती है हमारी। इसके लिए हमने 250 ग्राम मावे के लिए 300 से 350 ग्राम चीनी ली है और उतना ही उसके अंदर पानी डाला है हमने। दूसरी मावा बाटी भी डाल दी है हमने। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने के बाद में ही हम इसे पलटेंगे, थोड़ा धीरे धीरे पलटना होगा इन्हें इस तरह से। आप चाहे तो देसी घी में बनाएं या फिर रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। चाशनी भी बनकर तैयार हो रही है हमारी। हम इसमें 2 से 3 टीस्पून दूध डाल देंगे ताकि अगर कोई गंदगी हो शक्कर में तो अच्छे से निकल जाए। ये भी मावा बाटी फ्राई हो चुकी है हमारी। सभी मावा बाटी को हमें गोल्डन ब्राउन ही भूनना है, फ्राई करना है। और अब हम चाशनी को भी उतार लेंगे। चाशनी भी बनकर तैयार हो गई है हमारी। बची हुई मावा बाटी भी डाल देंगे हम फ्राई। का फ्लेम बंद कर देंगे हम चाशनी का। अब हम इसके अंदर चाशनी को छान लेंगे। हमें इसी तरह का बड़ा वाला और बिल्कुल फैला हुआ बर्तन लेना है, हमें चाशनी को छान लेंगे हम इसमें। चाशनी बिल्कुल गुनगुनी है हमारी और बहुत पतली है चाशनी हमारी। सख्त चाशनी हमें तार वाली चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ चिकनी, हल्की चिकनी लगे हाथों को इतनी ऐसी हमें चाशनी बनाना है। मावा बाटी भी हमारी गुनगुनी है बिल्कुल ठंडी नहीं है मावा बाटी भी और चाशनी भी हमारी बिल्कुल ठंडी नहीं है और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है। सभी मावा बाटी को हम चाशनी के अंदर डुबो कर रख देंगे और दो से तीन घंटे में पूरी हमारे मावा बाटी चाशनी को एब्जॉर्ब करके तैयार हो जाएगी खाने के लिए। व्रत के लिए बनाई है हमने ये मावा बाटी और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये। इस तरह से थोड़ा पलट भी देंगे हम मावा बाटी को एक बार, ताकि दोनों तरफ से अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब कर ले। चाशनी हमारी सख्त हो जाएगी तो मावा बाटी अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं करेगी चाशनी और अंदर से हार्ड रह जाएगी। अब हम इन पर वर्क लगा देंगे। वर्क ऑप्शनल है, आप चाहे तो लगाएं, ना चाहे तो ना लगाएं। हमने सभी मावा बाटी को वर्क भी लगाया है और बहुत अच्छी बनी है हमारी मावा बाटी। चाशनी का भी ध्यान रखना होगा हमें। तैयार हो चुकी है हमारी फरियाली मावा बाटी और अब हम एक मावा बाटी को तोड़ कर दिखाएंगे। और देखिए आप कितनी अच्छी बनी है हमारी मावा बाटी। ऊपर से थोड़ी क्रंची भी, क्रंची क्रिस्पी भी लगती है ये मावा बाटी और बहुत अच्छी बनी है हमारी मावा बाटी। व्रत के लिए बनाई है हमने। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर कर बताना बिल्कुल भी ना भूलें कि कैसी बनी है हमारी मावा बाटी।